भारत और वेस्ट इंडीज के बीच पांच मैचों की टीटोंडी सिरीज समाप्ट हो चुकी है आपको बता दें कि सिरीज 2-2 से 4 मैचों के बाद बराबर थी आकरी मैच फाइनल मुकाबला था जिसे वेस्ट इंडीज के टीम ने 8 फिकेट से जीत कर अपने नाम किया मुकाबले की बात करें तो भारत ये टीम पहले बले बाजिक करते हुए निर्धारिद 20 ओवर में 115 तरण ही बना सकी जिसके जवाब में वेस्ट इंडीज के टीम में 18 ओवर में 171 रन बनाकर के जीत हासिल कर लिए टीम ने 12 गेंट बाकी रहते हुए 8 फिकेट से मुकाबला अपने नाम किया भारत के लिए जहां सूर्य कुमार यादव ने इक से टन की पारी खेली तो वही वेस्ट इंडीज के लिए ब्रेंडन गिंग ने 85 रन अबाद और निकुलस पूरन ने 47 रन बनाकर के टीम को जीत दिलाए लेकिन इन सभी के वीच बात अगर भारतिय बलेबाज की करें तो भारतिय बलेबाज में शुबमन गिल को अपने एक गलत फैसले का काफी रदा खामियाजा भुगतना पड़ा जरसल आपको बता दें कि यह 6 वी जैस्वाल पांचन बनाकर पविलियन लॉट गए इसके बाद तिरक वर्मा, संजू सामसंद, हार्दिक पांडे, अक्षर पटेलर, जी सिंग, खुल्दीप, यादव, इसमें दर चेहर मुकेश कमाजे से बलेबाज लॉप हो गए और इस दोरान शुबमन गिल भी नौरन बनाकर पविलियन लॉट है हलाकि शुबमन गिल जब पविलियन लॉट अब देखा गया कि शुबमन गिल नौट आउट थे अब बात करें उनके विकेट की तो अकील हुसेन गेंद बाजी कर रहे थी जोरान उन्होंने शुबमन गिल को गेंद डाली दरसल शुबमन गिल के पैट पर वो गेंद लगी गेंद बाज और साथी फिल्डिंग टीम ने अपील की कि ये आउट है अमपार ने उगलियां उठाई इसके बाज शुबमन गिल ने सुरिकुमार यादव से पूछा कि क्या ये बाकर ये आउट है तो शुबमन गिल की जो गेंद थी वो विकेट के बाहर थी और शुबमन गिल नौट आउट थे यानि कि सुरिकुमार यादव की एक चूक और साथी शुबमन गिल और सुरिकुमार यादव के बीच इस गलती ने शुबमन गिल का विकेट गवा दिया आपको ये भी उता दें कि शुमंगिल ने चौथे टीटरूनी मुकाबले में भारत के लिए एक शांदार पारी खेल करके टीम को जीत दिलाई थी और ऐसे में वे पांच में मुकाबले में केवल नोरन बना कर आउट हो गए अलाकि शुमंगिल के लिए पूरी सीरीज ही काफी ददा खराब रही इसका वर्म फिलाले तहीं अब ताजा वेट और जानकारियों के लिए बने दिये वनेडिया के साथ